तो फिजाज दोस्तों अभी हम कारवान मार्केट में घूंग रहे थे मुझे यहां पर बहुत टी डिफ्रेंट टाइप के एक दिखाई दिखाई देख सेते हैं दोस्तों कितने छोटे-छोटे एक हैं हम भाई दे पूछने के कोसिस करते हैं भाई यह किस चीज के अंडे हैं कि तीतर बठेर बठेर फिलाज दोस्तों यह अंडे वाकई काफी कलर फूल और रंगीन दिखाई दे रहें और यहां पर अंडे डेखेंगे तो अलग अलग कलर के बाई यह किस चीज के अंडे हैं हशकन है यह हंस का अंडा है यह बहुत कलर फूल है शरा मतलब कर पूरा र जर्ण के अलग है डिपरेंड है नार्माज मूर्गीयों की तरह यह बाद तक बड़ा बड़ा वह गर्दन होता अंडा बाकि यह सारा हंस का अंडा और यह अधि जो यह दुन जनी मूर्गी क्या नहीं लेयर लाल अच्छा चाहां बोल्यार बूल अच्छा बूल्यार मुर अच्छा बाकि यह अंडा मैं पहजी बार देख रहा हूं भाई यह किस इसका होता है यह पाकी वाकी है ना छोटोला पाकी तीतर बटेर कुछ उचतर रगा क्या है तो यार यह अंडा मुझे वाकरी काफी अजीब जगा गुरुजी यह अंडा देखिए मुझे काफी अजीब जगा भाई मतलब मैं पहले बार देखा मैं इंडिया से हूं मैं इंडिया से आया हूं तो थोड़ा कारवान मार्किट घूम रहा था यह मार्किट बहुत बढ़ा मार्किट है क्या बहुत बढ़ा मार्किट है और यह कितना पुराना मार्किट है यह पुरान आए ज्यादा पुरान आएगा बहुत बहुत साया तो भी होगा 300-400 साल पुरा ना यह से तो होगा न और बागी यह पूरे मार्केट में क्या क्या आइटम समेज़ते हैं जो बहुत आइटम इस तरह से मुर्गी कंडो भी बिखते हैं इतने छोटे-छोटे काउन कहा आपका बात करने के लिए हमसे बहुत बहुत सुक्रिया तो फिजाज दोस्तों इस तरह से यहां पर आपको अंडे भी काफी डिफेंट डिफेंट विराइटियों को बेज देखने को मिलेंगे जाम लेकों इधर भाई साहब मुर्गी बगर के दुकाने है और यह वाइक य पूरी कजार पाकिस्तानी मुर्गी यह देख सकते हैं इंडिया में बहुत मिलती है इस प्राइब ज्यादा होता होगा फिर तो कीमत कीमत क्या है कीमत क्या का कितना टका बाई इस मुर्गी कीमत है तीनसोबीस टका पर केजी और यह पूरी रंगी मूर्गीं है दोस्ते हम इसको एक तरह से देशी मुर्गी कह सकते हैं आपका नाम बाई क्या है मासंबिल्दा तो फिल्हाल प्राइब आगे की तरफ चलिते हैं बाकि यार दोस्तों यह मार्केट में का झाल झाल झाल